ये जो है Dell Latitude का एट जीबी रैम, पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी। उससे अगला जो मॉडल है वो है एचपी का प्रोबुक, की बहुत अच्छा कॉन्फ़िगरेशन है, फुल एचडी डिस्प्ले है, ये बहुत बड़ी बात है। तो वो है लेनोवो थिंकपैड का एक अच्छा laptop आपके लिए हो सकता है। दोस्तों, आप लोगों के कई सारे कमेंट आ रहे हैं कि हमें काम करने के लिए laptop चाहिए, renewed laptop बता दीजिए जिनका बजट कम हो लेकिन उसके अंदर हमारे सारे काम हो सकें। तो उस टाइप का laptop अगर आपको चाहिए तो ये वीडियो बिल्कुल उसी पर आधारित है, उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। अगर आपका बजट कम है तो ये वीडियो बिल्कुल आपके काम का है, बिल्कुल इसमें बताए गए laptop को आप ले सकते हैं और आप अपने सारे काम कर सकते हैं। ऐसा क्यों, इन सब के बारे में भी हम लोग समझेंगे। समझने के वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें, इससे रीच बढ़ेगी, व्यूज आएंगे अच्छे, तो हम और भी रिसर्च करके अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। आइए दोस्तों हम लोग समझते हैं। सबसे पहले मैं यही बताना चाहूंगा कि ये सारे जितने भी laptop मैं लेकर के आया हूं, ये सारे के सारे laptop i5 के अंदर है और सेवेंथ जनरेशन के सारे के सारे laptop हैं। ट्वेंटी थाउजेंड से स्टार्ट हो जाएगा, देखते हैं क्या क्या प्राइसेस रहते हैं, क्योंकि i5 का सेवेंथ जनरेशन है तो इसके अंदर Windows 11 जो है अपग्रेड है, जिनमें अपग्रेड नहीं होगा तो आप उनमें अपग्रेड कर पाएंगे बिल्कुल आसानी से, क्योंकि सेवेंथ जनरेशन में बिल्कुल आराम से जो है आप Windows 11 को अपग्रेड कर सकते हैं। बाकी जो है इस पर आप की अगर शॉप है, मार्केट में दुकान है, ऑनलाइन सारे के सारे काम कर सकते हैं। Corel Draw, Photoshop latest version सब चला सकते हैं। बहुत बड़ी बड़ी होर्डिंग्स तो नहीं, लेकिन मार्केट में छोटे मोटे जो बैनर पोस्टर डिजाइनिंग वगैरह कोरल ड्रॉ में करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। फोटोशॉप पे फोटो प्रोसेसिंग करना चाहते हैं वो सारे काम कर सकते हैं। ऑफिशियल सारे काम कर सकते हैं। ऑनलाइन कोई काम करना चाहते हैं वो सारे काम कर सकते हैं। इस तरीके के सारे कामों के लिए अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। बजट कम है तो आप इनमें से कोई भी अपने हिसाब से बाय कर सकते हैं। आइए समझते हैं कि आखिर में ये laptop है कौन कौन से। सबसे पहले हम बात करते हैं जिन लोगों को छोटा laptop चाहिए, साढ़े बारह इंच का, 12.5 इंच का, तो ये laptop डेल का बहुत अच्छा हो सकता है आपके लिए। ये जो है Dell Latitude का बहत्तर अस्सी है, जो core i five seventh generation के साथ में है। एट जीबी रैम, पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी है, जो कि बहुत अच्छा कॉन्फ़िगरेशन है। वेब कैम वगैरह सब कुछ है, बाकी सारी चीजें पोर्ट्स वगैरह आपको मिल जाएगा। अभी इस वक्त जो प्राइस इसका चल रहा है वो 21,000 चल रहा है, इक्कीस हजार चल रहा है। तो इस प्राइस में जो इसका यानी कि आठ जीबी रैम के साथ में पाँच सौ बारह GB S S D, i five seventh generation कहीं ना कहीं बिल्कुल भी वर्थ कर रहा है। तो जिनको इस टाइप का काम है, छोटा laptop चाहिए, मार्केट वार्केट में रहते हैं, तो बिल्कुल आप इसको जो है बाय कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं तो वो है Dell Latitude का ही ई चौवन अस्सी laptop. चौवन अस्सी के अंदर जो है लगा हुआ है i5 का seventh generation processor. Seventh generation के बारे में ही हम बात करने वाले हैं। तिहत्तर सौ you processor लगा हुआ है। बाकी एट जीबी रैम के साथ में पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी इसके अंदर लगा हुआ है।
कुल मिला जुला करके इसका भी बहुत अच्छा जो है कॉन्फ़िगरेशन है। 14.1 इंच का इसका जो है डिस्प्ले है, फुल एचडी डिस्प्ले है, ये बहुत बड़ी बात है। फुल एचडी डिस्प्ले के साथ में इसका प्राइस बहुत ही बेहतरीन है। क्योंकि विंडोज 10 प्रो के साथ में ये बिजनेस लेवल का laptop है, बिजनेस के लिए 11 में चाहते हैं तो आप इसको अपडेट करेंगे, Windows 11 में जो है ये अपग्रेड हो जाएगा। और इसका प्राइस इस वक्त 22,000 है, 22,000 में मिल जाएगा आपको, जो कि एक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस ये आपको दे सकता है। उसके बाद नेक्स्ट की बात करूं तो वह है Dell Latitude के अंदर ही चौवन नब्बे के अंदर i5 एट्थ जनरेशन, इसके अंदर सोलह जीबी रैम है, सोलह जीबी रैम पाँच सौ बारह जीबी एस एस डी के साथ में अगर आप लेते हैं, स्क्रीन वही है, चौदह इंच का फुल एच डी स्क्रीन लगा हुआ है इसके अंदर। और ये पड़ेगा आपको इस वक्त करीब करीब सत्ताईस हजार में, जो कि बिल्कुल भी सोलह जीबी के साथ में ये पच्चीस हजार के आसपास में मिलता है। ये हमेशा चौबीस और पच्चीस के आसपास ही रहता है, इस वक्त बढ़ा हुआ है। जिस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार चेक जरूर करें। अगर ये पच्चीस के नीचे नीचे रहता है तो बिल्कुल भी आप इसको बाय कर सकते हैं, एक अच्छा laptop आपके लिए हो सकता है। उसके बाद जो है अगला, वो हम आ जाते हैं एचपी में। एक चीज ध्यान रखेंगे, अगर कभी-कभी क्या होता है कि सेम कॉन्फ़िगरेशन का एक laptop है सस्ता और एक laptop है महंगा। कई बार क्या होता है, स्पेसिफिकेशंस तो सेम है लेकिन एक, एक बीस हजार का है और पच्चीस छब्बीस हजार का है, स्पेसिफिकेशन सेम है तो दोनों में से हम महंगा क्यों लें, सस्ता क्यों लें। तो एक्चुअली रिन्यूड में क्या होता है कि कंडीशंस भी बहुत मायने रखती है। तो जो बीस हजार का है सेम कॉन्फ़िगरेशन है, उससे लाख बेहतर होगा पच्चीस हजार वाला, क्योंकि वो कंडीशन का उसका रेट लिया जा रहा है। रिन्यूड में कंडीशन बहुत मायने रखता है, कंडीशन के हिसाब से जो है उसके प्राइस बढ़ा दिए जाते हैं थोड़ा मोड़ा, तो ये भी आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। बाकी अगर हम एचपी में बात करें तो इसके अंदर भी चूंकि हम i5 सेवेंथ जनरेशन के ही बारे में बात कर रहे हैं, तो ये जो laptop है एचपी तीन सौ अड़तालीस जी फोर का, ये नोटबुक जो है एट जीबी रैम के साथ में दो सौ छप्पन जीबी एस एस डी के साथ में है, चौदह इंच स्क्रीन के साथ में ये आपको पड़ जाएगा मात्र उन्नीस हजार सात सौ रुपए का, जो कि बहुत अच्छा प्राइस है। इसको जो है आप बाय कर सकते हैं i5 सेवेंथ जनरेशन के साथ में, कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छी डील आपके लिए हो सकती है। उससे अगला जो मॉडल है वो है एचपी का प्रोबुक छह सौ चालीस जी थ्री का मॉडल। ये दिखने में प्रीमियम होते हैं, ये वाले जो laptop होते हैं दिखने में बहुत ही प्रीमियम लगते हैं। अगर साफ सुथरा ये मिल जाता है तो लगेगा कि ये बहुत ही प्रीमियम laptop है। i5 सेवेंथ जनरेशन का प्रोसेसर है, एट जीबी रैम के साथ में दो सौ छप्पन जीबी एस एस डी के साथ में आएगा, फोर्टीन इंच का डिस्प्ले है इसके अंदर, और ये भी फिलहाल मात्र बीस हजार छह सौ रुपए का मिल रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी डील हो सकती है आपके लिए। बजट कम है तो ये प्रीमियम सा laptop आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं। पोर्ट्स इसके अंदर सारे के सारे होते हैं, इन सभी के अंदर जो है दो डिस्प्ले लगा करके आप चाहें तो ट्रेडिंग वगैरह भी कर सकते हैं, ये एक बहुत बड़ी बात होती है। उसके बाद नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं तो वो है लेनोवो थिंकपैड का। ये थोड़ा सा पतला आपको मिलेगा, बहुत ही अच्छा मॉडल ये देखने में लग रहा है, i5 सेवेंथ जनरेशन का ही है, एट जीबी रैम के साथ में दो सौ छप्पन जीबी एस एस डी के साथ में चौदह इंच डिस्प्ले के साथ में ये इक्कीस हजार तीन सौ रुपए का फिलहाल ये जो है आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि एक बहुत अच्छा laptop आपके लिए हो सकता है। तो एक जो है साढ़े बारह इंच का मैंने फर्स्ट वाला बताया था, उसके बाद सारे के सारे चौदह इंच के अंदर जो है laptop है।
और अपने बजट के हिसाब से आप देख लें कौन सा ले सकते हैं। सारे के सारे सेवेंथ जनरेशन में है, ये मेरे सारे के सारे सिलेक्टेड हैं। लिंक से जाने के बाद आप बाय करें, सेम को बाय करें, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा धांधली है, बहुत ही ज़्यादा दिखने में सब कुछ सेम लगेगा। हो सकता है कोई 2000 सस्ते में देख करके आप बाय कर लेंगे, फंस सकते हैं। बाद में कमेंट करें कि हमने आपके लिंक से बाय किया था, तो ऐसा नहीं है। अगर ये लिंक पर मौजूद हुआ, अगर खत्म है तो बगल वाला कोई दूसरा बाय ना करें, अगर ये खत्म है तो उसको छोड़ दीजिए, जो अवेलेबल है उसको बाय कीजिए, आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा, क्योंकि बहुत ही रिसर्च करने के बाद ही वीडियो बनती है। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस टाइप की वीडियोस मैं हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।